तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विक्की विद्या का वो वाला वीडियो फिल्म के 16 दिन की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में और Singham Again और Bhool Bhulaiya 3 फिल्म के Advance Booking के बारे में, और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि अल्लू अर्जुन सर की आने वाली फिल्म Pushpa 2 ने रिलीज से पहले ही एक हज़ार पचासी करोड़ रुपए की कैसे कमाई कर ली है। तो वीडियो पर शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे विक्की विद्या का वो वाला वीडियो फिल्म के 16 दिन की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म का बजट 75 करोड़ रुपया है और इस फिल्म ने अपने पहले दिन जहां इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से 5 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई की थी, तो इस फिल्म ने अपने 14वें दिन सिर्फ 75 लाख रुपए की कमाई की। और इस तरह से इस फिल्म ने 14 दिन में इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से उनचालीस करोड़ छत्तीस लाख रुपए की शानदार कमाई कर ली थी, जिसके बारे में इस फिल्म के मेकर्स ने एक पोस्टर शेयर करके दर्शकों को बताए थे, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और ये फिल्म कल अपने 15वें दिन पैंसठ लाख रुपए की कमाई की और ये फिल्म आज अपने 16वें दिन 80 लाख रुपए की कमाई की है। तो इस तरह से इस फिल्म का 16 दिन का total net India box office collection 40 crore इक्यासी लाख रुपया हो चुका है। तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन 47 करोड़ 50 लाख रुपया हो चुका है। और वही बात करें इस फिल्म की world wide box office collection के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म ने 16 दिन में दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस से 55 करोड़ 30 लाख रुपए की शानदार कमाई कर ली है। पर दोस्तों इस फिल्म का बजट भी 75 करोड़ रुपया है, तो इसलिए दोस्तों इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पे हिट होने के लिए अभी और भी बहुत ही ज्यादा कमाई करनी पड़ेगी। वैसे आपको बता दें कि इस फिल्म को देखने के लिए जितने भी दर्शक थिएटर्स में जा रहे हैं, इनमें से सभी दर्शकों को ये फिल्म काफ़ी पसंद आ रही है, क्योंकि दोस्तों ये कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जो दर्शकों को थिएटर्स में हंसने पर मजबूर कर दे रही है। और मैंने भी इस फिल्म को देखा है और मुझे भी ये फिल्म काफ़ी पसंद आई है। तो दोस्तों अगर आप लोग भी कॉमेडी ड्रामा फिल्में देखना पसंद करते हैं तो इस फिल्म को आप लोग पूरे परिवार के साथ आराम से देखने जा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इस फिल्म में कोई भी वल्गर सीन नहीं है। तो ये दोस्तों बात करें अल्लू अर्जुन सर की आने वाली फिल्म Pushpa 2 के लेटेस्ट अपडेट के बारे में, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता ही होगा कि ये फिल्म पहले 6 दिसंबर को थिएटर्स में रिलीज होने वाली थी, पर दोस्तों अब इस फिल्म के बारे में लेटेस्ट अपडेट ये है कि ये फिल्म 6 दिसंबर को नहीं बल्कि 5 दिसंबर को ही थिएटर्स में रिलीज हो जाएगा, जिसके बारे में अल्लू अर्जुन सर ने खुद ही अपने इंस्टाग्राम पे एक पोस्टर शेयर करके दर्शकों को बताए हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और आपको बता दें कि इस फिल्म ने रिलीज से पहले ही एक हज़ार पचासी करोड़ रुपए की धमाकेदार कमाई कर ली है, जिसमें से थिएट्रिकल राइट से 660 करोड़ रुपए की, तो ही डिजिटल राइट से 275 करोड़ रुपए की, तो ही म्यूजिक राइट से पैंसठ करोड़ रुपए की, तो ही सैटेलाइट राइट से पचासी करोड़ रुपए की। और इस तरह से इस फिल्म ने रिलीज से पहले ही एक हज़ार पचासी करोड़ रुपए की शानदार कमाई कर ली है। और जिस तरह से इस फिल्म को देखने के लिए दर्शकों में क्रेज बना हुआ है, इस हिसाब से ये फिल्म अपने पहले दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से 100 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा की कमाई करने वाली है। तो ये दोस्तों बात करें अजय देवगन सर की आने वाली फिल्म Singham Again के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म का Advance Booking अब बहुत ही जल्द खुलने वाला है और हो सकता है कि इस फिल्म का Advance Booking आज शाम से ही खुल जाएगा। तो ही दोस्तों बात करें कार्तिक आर्यन सर की आने वाली फिल्म Bhul Bhulaiya 3 के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म का अब तक का सबसे दमदार गाना कल रिलीज हो चुका है, जिसको दर्शक बहुत ही ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। और इस सॉन्ग में माधुरी दीक्षित जी और विद्या बालन जी बहुत ही बेहतरीन डांस करती हुई नजर आ रही हैं और इस गाने की वजह से ही इस फिल्म का क्रेज और भी ज़्यादा बढ़ गया है और इस फिल्म के Advance Booking भी आज शाम से ही खुल जाएगा। तो दोस्तों अब देखने वाली बात यह होगी कि Bhool Bhulaiya 3 फिल्म और Singham Again में कौन सी फिल्म बॉक्स ऑफिस पे सबसे ज़्यादा कमाई करेगी। वैसे दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म बॉक्स ऑफिस पे सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली है? आप लोग भी अपना राय कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा और ऐसा ही अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।